Hello Friends, Welcome to Sunrise Classes. मैं आपका स्वागत करती हूँ Sunrise Classes के YouTube प्लेटफर्म पे. हम लोगोंने नेक्स्ट वीडियो में गुपता कापुर का 5.27 सॉल्व किया था. इस वीडियो में हम लोग 5.28 कोशन नमबर 1 सॉल्व करेंगे. Friends, मैं आपको इससे पहले बतला दूँ कि Sunrise Classes करेंटली अभी ऑनलाइन और आफलाइन टेस्ट वीडियो लेकर आया है. उन स्टुडेंट्स के लिए जो ISS के प्रिपरेशन करते हैं. यह केसरी सेम पैटर्ण पे दिया गया है जो आपको में एक्जाम में दिया जाता है. ताकि आप पहले से ही प्रैक्टिस करके जाएं और आप में एक्जाम में और भी बहतरीं करें. अगर आप जोइन करना चाहते हैं तो आप हमारे वेव साइट www.sunriseclasses.com पर जाकर जोइन कर सकते हैं और आप हमें कॉन्टेक्ट भी कर सकते हैं 822-705-6819. हमारा दूसरा नंबर है 8595-755747. आपके लिए एक बेहतरीन ओफर भी है क्रिस्मस के पाटी पे तो आपको 50% डिसकांट दिया जा रहा है अगर आप 25 दिसंबर से पहले जोइन करते हैं तो आपको 50% डिसकांट तेस तरीच पे दिया जाएगा. तो चलिए हम लोग 5.28 कोशन नंबर ए पे आते हैं और उसे सॉल्व करते हैं. हमारा कोशन से हैं, रादनम वारियाबल और रादनम वारियाबल एक्स है देंटिटी फंसन एफेक्स इचकल टू इसमें हमें k की वैलू फाइंट करनी है, दिन हमें distribution फंसन फाइंट करना है, दिन probability x is greater than equal to 0, उसके बाद mean and variance of x. तो चलिए हम लोग फाइंट करते हैं k की वैलू. k की वैलू फाइंट करने के लिए हम लोग total probability का concept यूज़ करेंगे हाँ पे. तो total probability का concept यहाँ भी यूज़ कीजिए, लेकिए हमने पहले से पेज में लिखा था, the density function of x is fx, k into 1 upon 1 plus x square, where x lies between minus infinity to infinity from the axioms of probabilities, since total probability is 1. तो चलिए हमें से मैं स्टार्ट करते हूं आपका, minus infinity to infinity हमारा total range है, fx dx is equal to 1, तो अब fx की वैलू पूट कीज़ कीजिए, minus infinity to infinity, fx k into 1 upon 1 plus x square dx equal to 1, okay? हम इसे इस तरीके से भी लिख सकते हैं, 2k 0 to infinity, 1 upon 1 plus x square, ऐसा मैंने क्यों लिखा, because जो यह function fx, यह even function है, that's why मैंने इस तरीके से इसे लिखा, okay? तो मैंने लिख देती हूं, fx is an event function of x. 2k की value find करती हैं यहाँ पे, 2k 10 inverse x, हमारा range है 0 to infinity equal to 1, 2k, अगर मैं x की जगा पे infinity put को करूंगी, तो हमारा value आगा 10 inverse infinity, pi by 2 होता है, 10 inverse 0 होता है, हमारा 0 ही होता है, equal to 1, then 2k into pi by 2, okay, 2 to cancel, then आपका k का value क्या मिला, k is equal to, equal to 1 by pi, चलिए, तो finally fx हमारा क्या हुआ, लिखते हैं, finally fx, fx जो हमारा हुआ, finally, 1 upon pi into 1 upon 1 plus x square, where x lies between minus infinity to infinity, okay, then अब मैं इसके बाद distribution function find करेंगे, चलिए, distribution function find करते हैं, distribution function, distribution function को हम लोग इस तरीके से define करते हैं, probability capital x is less than equal to x, हमारा जो random variable वो continuous है, so integrate करेंगे हम कहां से, minus infinity to x, 1 upon 1 plus u square du, okay, और हमारा k का value हमें पता है, 1 upon pi, चलिए, तो हमारा जो इसका integration क्या होगा, 1 upon 1 plus u square का 10 inverse u, 1 upon 1 by pi minus infinity to x, तो चलिए, इसका क्या value होगा, दिखते, 1 by 2 plus 1 by pi, 10 inverse x, okay, 10 inverse minus infinity minus pi by 2 होगा, अब हम, क्या निकालना है, अब हमें probability, अब हमें probability निकालना है, तो चलिए, इस distribution function मैंने अभी निकालना है, उसका use करूंगी यहाँ पर, इस question में, तो हमें निकालना है probability, probability, x is greater than or equal to 0, तो हमारा range कहां से कहां से, 0 to infinity, fx dx, okay, fx event function है, so, तो हम इसे इस तरीके से भी लिख सकते हैं, minus infinity to infinity, fx dx, equal to, चलिए, यहाँ में लिखते हूँ, equal to, आपको पता है, यह total probability हो जगा, because if total range पर integrate है, तो 1 by 2, total probability equal to 1 होता है, तो मैंने 1 लिख लिख लिया, equal to 1 by 2, okay, यहाँ पर मैं लिख देती हूँ, कि fx जो है, वो event function है, x का, fx is a event function, of x, okay, चलिए तब mean है, हमें निकालना, mean निकालते हैं हैं लोग, mu 1 dash, expectation of x, equal to, हमारा range कहा था, minus infinity to infinity, x, fx, dx, तो हमारा, किये का वेलु किया था, 1 by pi, minus infinity to infinity, x, dx, upon, 1 plus, x square, okay, और फिर से हाप पर, concept वही यूज होगा, यहाँ एब निकालना, event function का, because fx जो event function, so, 2, 1 by pi, 2 upon 1 by pi, 0 to infinity, x, upon, 1 plus, x square, dx, अब इसे मैं integrate करूँगी, फिर से, 1 by pi, तो log, 1 plus, x square, 0 to infinity, यह tend कर जाएगा, infinity पर, okay, so, tend के आए, infinity पर, तो, it means, कि mean exist नहीं कर रहा है, so, अब हम लिखते हैं, यहाँ पर, hence, mean of the distribution, does not exist, variance लिखते हैं, variance का formula क्या है, variance equal to, mu2 dash, minus mu1 dash, x का square, so, variance में पर डिपेंड कर रहा, mean पर, so, इसलिए, mean does not exist कर रहा, that's why, variance पर डिखिस नहीं करेगा, since, mu1 dash, does not exist, variance, also, does not exist, आप देख लिए, कि mean और डालियूंस, दोनों exist नहीं किया, इस question में, okay, देख लिए, 5.28 का question number A, बन जया है, तो, दोस्तो, ये question बन जया है, दोस्तो, मैं आपको बतला दूं, कि Sunrise Classes, एक daily best coaching है, जो, Indian Statistical Service की, preparation करवाती है, currently, Sunrise Classes ने, offline, और online test series लेकर आई है, आप, अगर test re-join करना चाहते हैं, तो, आप हमें, विजिट कर सकते हैं, www.sunriseclasses.com, इस test series में, आपको 60 module test series दिया जाएगा, इस module में, आप 5 time access कर सकते हैं, ये आपके लिए, enough है, to complete your preparation, ओके, तो, आप join करना चाहें, तो join कर सकते हैं, और आप कोई inquiry हो, तो, आप inquiry भी कर सकते हैं, हमारा call number है, 822-705-6819, हमारा दूसरा number है, 8595-755747, Thank you.